हिंदुस्तानी फौज का ये राइफलमैन आज भी सरहद पर तैनात है। इनके नाम के आगे कभी स्वर्गीय नहीं लिखा जाता है। इस असाधारण बहादुर जवान का मंदिर भी बनवाया गया है और उनकी सेवा में भारतीय सेना के पांच जवान दिन रात लगे रहते हैं। दरअसल उन्नीस सौ बासठ की जंग में महज 17-18 साल के जसवंत सिंह चीन की सेना के सामने हिमालय सा अडिग होकर बहत्तर घंटों तक खड़े रहे थे। इस जंग में चीनी सेना अरुणाचल के रास्ते हिंदुस्तानी सरहद में सुरंग बनाने की कोशिश कर रही थी। तभी सामने से पांच बंकरों से आग और बारूद के ऐसे शोले निकले कि चीनी सेना के करीब 300 जवानों की लाश के ढेर लग गए। चीनी फौज के होश उड़ गए कि सामने हिंदुस्तान की आखिर कितनी बड़ी बटालियन तैनात है। बहत्तर घंटों बाद धमाकों की आवाज़ें बंद हुई और चीनी सैनिकों ये देखने के लिए आगे आए। उनके सामने घायल पड़े बस एक भारतीय फौजी ने 300 सैनिकों के मौत के घाट उतार दिया था। चीनी सेना का कमांडर जसवंत की तब इतना नाराज हुआ कि उनका सर काट कर ले गया। जिस चौकी पर जसवंत सिंह ने आखिरी लड़ाई लड़ी थी उसका नाम अब जसवंतगढ़ रख दिया गया है और भारतीय सेना उन्हें बाबा jaswant singh rawat कहती है।